हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग CPGRAMS के विषय में चर्चा करेंगे। CPGRAMS संक्षिप्त रूप है Centralised Public Grievance Redress and Monitoring System का। जन शिकायत निवारण और मॉनिटरिंग की केंद्रीकृत प्रणाली का यह संक्षिप्त नाम है। CPGRAMS एक पोर्टल है, भारत सरकार के कार्मिक मंत्रालय के अधीन यह कार्य करता है। सबसे पहले 2007 में इसकी स्थापना की गई थी और 2015 में CPGRAMS के नाम से भारत सरकार ने एक मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च कर दिया है। क्या उद्देश्य है इसका? इसका उद्देश्य जनता की शिकायतों का निवारण करना है। हम सब जानते हैं कि प्रशासन और जनता के बीच जैसे जैसे इंटरफेस बढ़ता है, वैसे वैसे प्रशासन के विरुद्ध जनता के समक्ष शिकायतें उत्पन्न होना स्वाभाविक है। विलंबकारिता, निरंकुशता, अधिकारियों के द्वारा निर्णय लेने में विलंब इत्यादि अनेक ऐसे विषय हैं जो शिकायत के रूप में समय-समय पर उत्पन्न होते हैं। किंतु इन शिकायतों का समाधान करना आवश्यक है यदि हम शासन की गुणवत्ता में वृद्धि करना चाहते हैं। इसलिए शिकायतों का समाधान करने के लिए सभी देशों ने कोई न कोई प्रावधान अवश्य किए हैं। एक अच्छे शासन की स्थापना के लिए जन शिकायत निवारण तंत्र का होना अनिवार्य है। यह शासन के प्रति लोगों में विश्वास की भावना उत्पन्न करता है और शासन की गतिविधियों में लोगों की भागीदारी में वृद्धि करता है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए भारत में भी जन शिकायत निवारण तंत्र के लिए CPGRAMS को मजबूत बनाया गया है। इस पोर्टल पर भारत सरकार के विभागों और राज्य सरकार के विभागों के विरुद्ध कोई शिकायत देश का कोई भी नागरिक दर्ज कर सकता है। ऑनलाइन पोर्टल है, इसलिए ऑनलाइन शिकायतें दर्ज होती हैं। अगर आपने ऑफलाइन शिकायत भेजी है तो इसे ऑनलाइन दर्ज कर लिया जाता है और इस पर आगे सुनवाई की जाती है। विभागों के संयुक्त सचिव या निदेशक स्तर के अधिकारियों को जन शिकायत का नोडल अधिकारी बनाया गया है। CPGRAMS एक केंद्रीकृत पोर्टल है। आपसे शिकायतें लेकर यह संबंधित विभागों को आपकी शिकायत दूर करने का निर्देश जारी करता है और आपकी शिकायतों पर क्या कार्यवाही की गई है यह इस बात का पूरा विवरण तैयार करता है। यह भारत सरकार के कार्मिक मंत्रालय के अधीन कार्य करता है और प्रधानमंत्री इस पर अपना नियंत्रण रखते हैं। वर्तमान प्रधानमंत्री अधिक एक्टिव हैं, इसलिए जनता की शिकायतों के निवारण के लिए क्या कार्यवाहियाँ की गई हैं, इसकी समय-समय पर समीक्षा की जाती है। और यही कारण है कि यह पोर्टल वर्तमान समय में अधिक सक्रिय है और जनता की शिकायतों का निवारण करने में अधिक प्रभावी भूमिका का निर्वाह पहले की तुलना में करने लगा है। हालांकि यह एक केंद्रीकृत पोर्टल है, केंद्र सरकार का पोर्टल है, इसलिए केंद्र सरकार के विभागों के विरुद्ध यदि शिकायत की जाती है तो उस पर कार्यवाही शीघ्र होती है और प्रभावी होती है। लेकिन राज्य सरकारों पर केंद्र सरकार का कोई नियंत्रण नहीं होता, इसलिए राज्य सरकारों के विरुद्ध यदि कोई शिकायत की गई है, वहाँ के अधिकारियों के विरुद्ध कोई शिकायत की गई है, तो केंद्र सरकार के अधिकारियों की तरफ से राज्यों को दिशा निर्देश अवश्य जारी किए जाते हैं, लेकिन इस पर कोई कार्यवाही होगी इस बात की कोई गारंटी नहीं दी जा सकती। विशेषकर जिन राज्यों में केंद्र में शासन करने वाले दल की विरोधी सरकारें हैं, विरोधी दलों की सरकारें हैं, यानी केंद्र में जो दल सरकार में कार्य कर रहा है, अगर राज्यों में उसके विपरीत अन्य दलों की सरकारें बनी हुई हैं, तब तो आप बिल्कुल भी अपेक्षा मत कीजिए कि आपकी शिकायत का समाधान होगा, क्योंकि हमारे देश में सरकारें जनहित के आधार पर कार्य नहीं करती, बल्कि राजनीतिक आधार पर कार्य करती हैं। इसका जीता जागता उदाहरण आप व्यावहारिक धरातल पर अनुभव कर रहे होंगे। इस पोर्टल की एक और कमी है। इस पोर्टल की दूसरी कमी है कि यह जन शिकायत निवारण का निष्पक्ष और स्वतंत्र तंत्र नहीं है। निष्पक्ष नहीं है क्योंकि सरकारी अधिकारियों को ही अपने अधीनस्थों के विरुद्ध शिकायतें सुनने का अवसर मिल जाता है, इसलिए उनकी प्रवृत्ति और उनकी रुचि आपकी शिकायतों का समाधान करने के बजाय अपने अधीनस्थों का बचाव करने की प्रायः अधिक होती है। दूसरी बात, यह स्वतंत्र नहीं है, सरकार के नियंत्रण से मुक्त नहीं है। जबकि एक स्वतंत्र और निष्पक्ष जन शिकायत निवारण तंत्र की संकल्पना इस बात पर बल देती है कि ऐसी संकल्पना पक्षपात से मुक्त होनी चाहिए और सरकार के नियंत्रण से भी मुक्त होनी चाहिए, जैसे स्वीडन का ओम्बड्समैन। जन शिकायत निवारण तंत्र की संकल्पना सबसे पहले स्वीडन में 1809 में 1809 में विकसित हुई। वहां पर इसे ओम्बड्समैन के नाम से जाना जाता है। ओम्बड्समैन एक स्वीडिश भाषा का शब्द है और ओम्बड्समैन का अर्थ होता है विधायिका की ओर से जनता की शिकायतें सुनने वाला प्राधिकारी।
यानी स्वीडन में जनता की शिकायतों का स्वतंत्र और निष्पक्ष समाधान करने का तंत्र ओम्बड्समैन के रूप में स्थापित किया गया है। यहीं से जन शिकायत निवारण तंत्र की परंपरा शुरू हुई है और अन्य देशों ने ओम्बड्समैन के आधार पर ही जन शिकायत निवारण तंत्र के अलग-अलग मॉडल अपनाए हैं। भारत में भी यह मांग की जाती रही है कि स्वतंत्र और निष्पक्ष जन शिकायत निवारण तंत्र की स्थापना की जाए। फिलहाल ओम्बड्समैन जैसी संस्था की स्थापना भारत में अभी भी अपेक्षित है। पहले लोकपाल और लोकायुक्त जैसी संस्थाओं के गठन की मांग इस उद्देश्य से की जाती रही, लेकिन 2013 में 2013 में एक कानून बनाया गया और उस कानून के माध्यम से लोकपाल और लोकायुक्त को भ्रष्टाचार निवारण संस्था के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। यानी वहां केवल और केवल भ्रष्टाचार के मामलों की शिकायत की जा सकती है, अन्य मामलों की नहीं। स्वाभाविक सी बात है कि अभी भी जन शिकायत निवारण तंत्र की दिशा में भारत को मीलों चलना शेष है और एक स्वतंत्र और निष्पक्ष शिकायत निवारण तंत्र की स्थापना के लिए संसद को शीघ्रातिशीघ्र कानून बनाना चाहिए। उम्मीद है सिविल समाज का दबाव पड़ेगा, लोगों की मांग बढ़ेगी और संसद इस दिशा में चेतना प्रदर्शित करेगी। फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you.